Hello everyone, welcome to our online learning platform जिसका नाम है lets study India. तो लास्ट क्लास में हम क्या पढ़ रहे थे, टैक्सस के बारे में पढ़ रहे थे, जिसमें आपने उसके प्लांट बॉडी के बारे में स्टडी किया, आपने उसके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, इंटरनल स्ट्रक्चर, इन चीज़ों के बारे में स्टडी कर लिया। तो इसी का, इसी प्लांट के बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं, इसके लाइफ साइकिल के बारे में पढ़ने वाले हैं, that means कि इसके रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ने वाले हैं, किस तरीके से रिप्रोडक्शन होता है, किस तरीके का इसका जो स्ट्रोबिलस है या कोन है उस टाइप का कैसा स्ट्रक्चर होता है। साथ ही साथ हम देखेंगे कि गैमेटोफिटिक प्लांट बॉडी का डेवलपमेंट होता है वो कैसे होता है, फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है वो कैसे होता है। तो ये सारा कुछ जो है हम टैक्सस के बारे में पढ़ने वाले हैं आज के इस पार्ट सेकेंड में टैक्सस का। तो इसके बारे में हम क्या करेंगे, इसके बारे में हम डिटेल्ड स्टडी करेंगे। तो चलिए देखते हैं, इसके बारे में पढ़ते हैं, इस, इस प्लांट के बारे में। मेनली इसका क्या, इसका रिप्रोडक्शन। तो अगर रिप्रोडक्शन देखा जाए तो Taxus reproduces only by sexual means. तो अगर देखा जाए तो सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है इसमें। यहाँ मेल और फीमेल गैमेट्स का यूनियन होता है और इस तरीके से सिर्फ सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन पाया जाता है। कहीं भी यहाँ पे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जैसी चीज़ देखने को नहीं मिलेगी। ऐसा नहीं है कि कोई भी प्लांट इसका टैक्सस का है उसका कोई एक पार्ट सेपरेट आउट हुआ और वो फिर न्यू प्लांट का डेवलपमेंट कर दिया, या कुछ बल्बिल लाइक स्ट्रक्चर बना, या जो है आपका किसी भी इस तरीके का जो है स्ट्रक्चर जो कि एडवेंटिशियस ब्रांचेस बने, इस तरीके से कोई भी ऐसा स्ट्रक्चर का नहीं फॉर्मेशन नहीं होता है जिससे लगे कि इसमें जो है वेजिटेटिव मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होता है। तो ऐसा कुछ नहीं पाया जाता है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है। सेक्स ऑर्गन्स इन्वॉल्व होते हैं, गैमेट्स का यूनियन होता है, फर्टिलाइजेशन होता है और बाकी जो आगे का प्रोसेस है वो बाकी जो जाइगोट का डेवलपमेंट और ये सब कुछ होता है, जिससे कि क्या कहते हैं कि ये सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन को अपनाता है। Sporophytic plant body produces two types of spores. अगर देखा जाए तो इनकी मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफिटिक होती है। आप जान रहे हैं कि जिम्नोस्पर्मिक प्लांट्स की मेन प्लांट बॉडी कैसी होती है, वो स्पोरोफिटिक होती है, होती है मीन्स डिप्लॉयड कंडीशन में पाए जाते हैं। तो ऐसे में यहाँ दो तरीके का स्पोर्स पाया जाएगा, दो तरीके का स्पोर्स का फॉर्मेशन होगा। एक होंगे जिनको कि बोलते हैं माइक्रोस्पोर, माइक्रोस्पोर जो कि आपके माइक्रोस्पोरेंजिया या जो भी माइक्रोस्पोरोफिल है उस पर पाए जाते हैं, और दूसरे होते हैं मेगा स्पोर्स। तो इस तरीके से दो तरीके का स्पोर्स का डेवलपमेंट देखने को मिलेगा, दो तरीके के स्पोर्स पाए जाते हैं, microspores and megaspores, which develop into male and female gametophytic gametophyte respectively, और जो कि आपको मेल और फीमेल गैमेटोफाइट है उस पर डेवलप होते हैं, उस पर ये पाए जाते हैं। इस तरीके की चीज़ें देखने को मिलती हैं। The plants are dioecious. अगर जनरली देखा जाए तो ये इनकी प्लांट बॉडी कैसी होती है, डायोसियस होती है, डायोसियस नेचर के होते हैं। मीन्स आपका एक जो आपका प्लांट है उस पर सिर्फ और सिर्फ मेल जो पार्ट है वो प्रेजेंट होगा और दूसरा जो है प्लांट उस पर फीमेल प्लांट हो, पार्ट होगा। जनरली ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं, बट कहीं कहीं आपको कभी-कभी ऐसी भी चीज़ें देखने को मिलती हैं कि एक ही प्लांट पे दोनों ही टाइप के सेक्स ऑर्गन्स प्रेजेंट हो, तो इस तरीके की कंडीशन भी यहाँ देखने को मिलती है। But occasionally male and female shoots develop on same plant, but कभी-कभी ऐसा भी देखा जाता है कि मेल शूट और female shoot, shoot that means stem, दोनों ही जो है आपका सेम प्लांट पे प्रेजेंट है। कि कहने का क्या है कि मेल और फीमेल दोनों ही पार्ट जो है, दोनों ही सेक्स ऑर्गन्स जो हैं वो क्या है, एक ही प्लांट पे प्रेजेंट हैं। तो ऐसी कंडीशन भी देखने को मिलती है। बट जनरली जो है अगर इस प्लांट को कंसीडर करें तो जनरली ये डायोसियस नेचर के होते हैं, दोनों ही सेक्स ऑर्गन्स या दोनों ही प्लांट के जो सेक्सुअल पार्ट्स हैं वो दोनों अलग-अलग प्लांट पे दिखा, देखने को मिलते हैं, दोनों एक जैसे एक प्लांट पे देखने को नहीं मिलेंगे जनरली। बट कभी-कभी ऐसी कंडीशन भी पाई जाती है जैसा देखा जा रहा है। The male reproductive organs are organised into definite cone. अगर मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को देखा जाए तो वो क्या होता है कि एक डेफिनेट कोन लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करता है। कोन क्या होता है, कोन क्या होता है कि एक जो है आपका कह सकते हैं कि एक स्ट्रोबिलस होता है, एक मतलब ऐसा स्ट्रक्चर बन जाता है जिसके अंदर आपके जो, जो भी मेल और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है या जो भी सेक्स ऑर्गन है वो उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि आपको क्या होता है कि मेनली अगर देखा जाए तो माइक्रोस्पोरोफिल प्रेजेंट होते हैं, एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, कई सारे स्पोरोफिल क्या होते हैं, लीफ लाइक स्ट्रक्चर जिसपे स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं। तो ऐसे ही लीफ लाइक स्ट्रक्चर कई सारे एग्रीगेट करते हैं, एक साथ मिलते हैं और मिल करके जो वो क्या करते हैं, कोन लाइक स्ट्रक्चर का डेवलपमेंट कर देते हैं। तो इस तरह से जो है आपको यहाँ माइक्रोस्पोरोफिल एग्रीगेट करके कोन या स्ट्रोबिलस का फॉर्मेशन करता है। But the female reproductive organs are not organised. लेकिन अगर फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को देखा जाए तो वहाँ ऐसा ऑर्गेनाइजेशन नहीं पाया जाता है, वहाँ किसी भी टाइप के कोन का डेवलपमेंट, कोन का फॉर्मेशन देखने को नहीं मिलता है। सिंपल स्पोरोफिल लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। इस वजह से जो है इनको फ्लावर कहा जाता है, या क्या, क्या कहते हैं, फीमेल फ्लावर कहते हैं, क्योंकि इस पे उस तरीके का एग्रीगेट करके जैसा मेल पार्ट जो है वो एग्रीगेट करके क्या करा, कर रहा है, स्ट्रोबिलस का डेवलपमेंट कर रहा है। बट अगर फीमेल पार्ट को देखा जाए, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को देखा जाए तो वहाँ पे ऐसी कुछ चीज़ें देखने को नहीं मिलती हैं। They are after called female flower. तो ऐसा नहीं पाया जाता है, ऐसा कोन लाइक स्ट्रक्चर नहीं पाया जाता है, इस वजह से इसको क्या बोलते हैं, इस वजह से इसको फीमेल फ्लावर ही कहा जाता है। तो ऐसी कुछ चीज़ें देखने को मिलती हैं, ऐसा कुछ जो आपका ऑर्गेनाइजेशन है वो ऐसा कुछ देखने को मिलता है। Now male cone.
अब हमें क्या देखना है कि वो मेल कोन जिसपे आपका जो मेल पार्ट है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, वो प्रेजेंट है, तो उसको हम देख लेते हैं कि वो कैसा दिखाई देता है, उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, कौन-कौन से उसके, उसके कौन-कौन से पार्ट्स हैं, उसमें कौन-कौन से चीज़ें हैं, किस तरीके का उनका अरेंजमेंट है, किस चीज़ से मिल करके वो बना है। तो ये सारा कुछ जो है हम क्या करते हैं इसमें देख लेते हैं। The male cone is stalked. अगर मेल कोन को देखा जाए तो स्टॉक्ड होते, होते हैं, दैट मीन्स कि एक स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर होगा, एक जो है आप कह सकते हैं कि ऐसे स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर होगा जिससे आपका जो स्ट्रोबिलस है या मेल कोन है वो उससे अटैच होगा। मान लीजिए जो भी पार्ट है जिससे इसको अटैच करना, अटैच होना है, तो वो किस, किसके थ्रू सॉरी किसके थ्रू अटैच होगा, वो डायरेक्टली ऐसा नहीं है कि जो भी प्लांट का पार्ट है, मान लीजिए स्टेम है तो उससे डायरेक्टली अटैच हो गया, ऐसा कंडीशन नहीं पाया जाता है। यहाँ एक स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है और यही स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर इस मेल कोन को इस जो पार्ट है उससे अटैच करने का या उससे जोड़ने का काम करता है। तो इस तरीके से आपको यहाँ स्टॉक्ड होते हैं, स्टॉक प्रेजेंट होता है मेल कोन्स को अगर कंसीडर करते हैं तो। सब ग्लोबोज, ग्लोबोज कहने का क्या है कि बिल्कुल rounded globe like structure, but ये वैसा राउंडेड शेप नहीं होता है, थोड़ा सा जो है लगभग लगभग जो है आपका वैसा ही स्ट्रक्चर शो करेगा, राउंड जैसा स्ट्रक्चर शो करेगा, बट कम्प्लीटली राउंड स्ट्रक्चर, बिल्कुल गोल स्ट्रक्चर इसका शेप नहीं देखने को मिलता है। पेल येलो, हल्का येलो कलर में होता है कौन, जो मेल कोन है। Developing solitary in the axil of leaf, और लीफ के एक्सिल पे, लीफ के एक्सिल पे ये अकेला पाया जाता है। सॉलिटरी मीन्स क्या है, अकेला। लीफ का एक्सिल दैट मीन्स कि क्या आपका जो स्टेम से लीफ अटैच है, मान लीजिए ऐसा कुछ लीफ अटैच है, तो ये जो रीजन है जहाँ स्टेम से लीफ अटैच होता है, इस रीजन को बोलते हैं एक्सिलरी रीजन। तो इसी रीजन पर ये जो मेल कोन है वो अकेला पाया जाता है, सॉलिटरी पाया जाता है। तो इस तरीके का इनका अरेंजमेंट पाया जाता है। यंग कोन्स आर इरेक्ट. अगर यंग कोन्स को देखा जाए, जो नए नए बने हुए हैं कोन, वो सीधे होते हैं, इरेक्ट होते हैं। बट एज दे मैच्योर, लेकिन जैसे जैसे ये मैच्योर होते हैं, जैसे जैसे इनका एज बढ़ता जाता है, एज, अ, मतलब कहने का कि जैसे जैसे ये बूढ़े होते जाते हैं, ओल्ड होते जाते हैं, तो ऐसे में क्या होता है कि oriented in such a way as hang pendant. तो ये क्या करते हैं कि ये थोड़ा सा झुक जाते हैं और ऐसे हो, हो जाते हैं कि जैसे लगे कि वो लटके हुए हैं, तो पेंडेंट कंडीशन में आ जाते हैं। तो हैंग हैंगिंग हो जाती है, वहाँ पे थोड़ा झुक जाते हैं और लटक जाते हैं। तो ऐसा कुछ इनका अरेंजमेंट होता है, क्योंकि ये जब एज इनका बढ़ता है तो ऐसे में वो इस तरीके का अरेंजमेंट हो जाता है इनके में। On the lower side of shoot, और इस शूट के जो है जिस पे ये प्रेजेंट है उसके निचले साइड पे, नीचे वाले एरिया पर ये इस तरीके से हैंग करते हुए पाए जाते हैं। अभी डायग्राम जब देखेंगे आप तो उसमें आपको क्लियर दिखाई देगा।
There are six to fourteen microsporophyll और अगर यहाँ देखा जाए तो लगभग छः से चौदह माइक्रोस्पोरोफिल्स होते हैं। ये माइक्रोस्पोरोफिल्स ही जो है एग्रीगेट कर रहे हैं और ये माइक्रोस्पोरोफिल ही रिस्पॉन्सिबल है कोन के डेवलपमेंट के लिए या स्ट्रॉबिलस के डेवलपमेंट के लिए। अगर ये माइक्रोस्पोरोफिल एग्रीगेट नहीं होंगे, नहीं एक साथ जुड़ेंगे, तो ऐसे में कोन का डेवलपमेंट नहीं देखने को मिलेगा। तो यही माइक्रोस्पोरोफिल रिस्पॉन्सिबल होते हैं जो कि जिनका नंबर अगर देखा जाए तो लगभग छः से चौदह के आसपास होता है और यही माइक्रोस्पोरोफिल फिर क्या करते हैं, एग्रीगेट करते हैं in a cone crowded at the top of cone axis. और यही माइक्रोस्पोरोफिल जो है आते हैं एक साथ और ये बिल्कुल एक साथ हो जाते हैं और कहाँ पे, उसके एक्सिस रीजन पे, एक्सिस का जो ऊपर का रीजन होता है कोन का, उस पे क्या करते हैं, ये बिल्कुल एक साथ होकर के एग्रीगेट हो जाते हैं। तो ऐसा कुछ जो है अरेंजमेंट होता है, ऐसा कुछ इनका अरेंजमेंट होने की वजह से, इन माइक्रोस्पोरोफिल्स को एक साथ आने की वजह से ही कोन का डेवलपमेंट होता है, क्योंकि ये ऊपर के टॉप के रीजन पे आकर के क्या कर रहे हैं, एक साथ हो जा रहे हैं, क्राउडेड कंडीशन में हो जा रहे हैं पूरा एक साथ, तो इस वजह से कोन बन जा रहा है। तो ऐसा कुछ जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ऐसी कुछ कंडीशंस होती हैं माइक्रोस्पोरोफिल्स में जिसकी वजह से कोन का डेवलपमेंट होता है। माइक्रोस्पोरोफिल इज पेल्टेट स्ट्रक्चर। अगर इस माइक्रोस्पोरोफिल को देखा जाए जो कि एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है, माइक्रोस्पोरोफिल है क्या एक्चुअली, तो एक्चुअली वो एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर है जिसपे स्पोर्स प्रेजेंट है। मेनली माइक्रोस्पोरोफिल है मीन्स माइक्रोस्पोर्स प्रेजेंट है। अगर यही मेगा स्पोरोफिल है तो that means कि उस पर क्या है, मेगा स्पोर्स प्रेजेंट है। तो यहाँ क्या है कि माइक्रोस्पोरोफिल्स को अगर देखा जाए तो ये पेल्टेट स्ट्रक्चर के होते हैं। पेल्टेट कहने का क्या है कि प्लेट लाइक स्ट्रक्चर के होते हैं, कुछ प्लेट लाइक स्ट्रक्चर ऐसे कुछ स्ट्रक्चर में होते हैं और ये पेल्टेट होते हैं with six to eight pendant microsporangia. और इसी पे, इसी माइक्रोस्पोरोफिल पे माइक्रोस्पोरेंजिया प्रेजेंट होती हैं। जो ये माइक्रोस्पोरेंजिया क्या होती हैं, ये क्या है कि ये एक सैक लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। एक स्ट्रक्चर ऐसा हो जाता है, ऐसा पाया जाता है जिसमें माइक्रोस्पोर्स प्रेजेंट हैं। अब माइक्रोस्पोर्स यहाँ क्या है कि डायरेक्टली माइक्रोस्पोरोफिल पे लगे हुए नहीं हैं, ये भी एक सैक लाइक स्ट्रक्चर है के अंदर पाए जा रहे हैं और वो जो सैक लाइक स्ट्रक्चर है वो फिर जो है आपका माइक्रोस्पोरोफिल या जो स्पोरोफिल है उस पर अटैच है। तो ऐसा कुछ कंडीशन या ऐसा कुछ अरेंजमेंट यहाँ देखने को मिलता है, तो ऐसे पाए जाते हैं ये सब। अब चीज़ें क्या है, the sessile elongated and laterally concrescent sporangia are coherent with the sporophyll stalk. तो अब यहाँ पे जो है क्या है कि स्पोरेंजिया पाए जा रहे हैं जो कि लेटरल साइड लंबे लंबे इलोंगेटेड हैं और थोड़े से लंबे लंबे शेप में हैं, और साथ ही साथ ये क्या है कि लेटरल साइड में, जैसे अगर आप इसको देखा जाए तो इस तरीके से अरेंजमेंट इनका देखने को मिलता है। ये वो ब्रांच है जिस पर ये पाए जा रहे हैं। इस ब्रांच को अगर देखा जाए तो ये ब्रांच है जिसपे पाए जा रहे हैं। यहाँ पे आपको देख पा रहे हैं कि ये मेल स्ट्रॉबिलाई है। मेल स्ट्रॉबिलाई इस तरीके से पाए जा रहे हैं और इसी स्ट्रॉबिलाई के अंदर जो है आपका जो माइक्रोस्पोरेंजिया है, माइक्रोस्पोरोफिल्स एग्रीगेट कर रहे हैं और उसी जो आपका माइक्रोस्पोरोफिल है उस पर माइक्रोस्पोरेंजिया है। तो अगर इसको देखा जाए तो कुछ इस तरीके से पाया जा रहा है। अगर इस मेल स्ट्रॉबिलस को देखा जाए तो ऐसा कुछ रहता है, ऐसा कुछ अरेंजमेंट देखने को मिलता है। तो यहाँ ये माइक्रोस्पोरोफिल्स हैं, वो जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर है जिन पर आपके क्या है माइक्रोस्पोरेंजिया प्रेजेंट है। ये स्टेराइल ब्रैक्ट्स हैं। ब्रैक्ट्स एक्चुअली क्या करते हैं, ये इसके चारों तरफ पाए जाते हैं जिससे इसका प्रोटेक्शन हो सके, क्योंकि क्या है कि ये रिप्रोडक्टिव पार्ट है तो इसके डैमेज होने का चांस ज़्यादा है। तो इसके डैमेज, इसको डैमेज होने से बचाने के लिए यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं, ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं कि उनको बचाया जा सके, उनको प्रोटेक्ट किया जा सके। तो उसके लिए ये ब्रैक्ट लाइक स्ट्रक्चर यहाँ प्रेजेंट होते हैं इन्हीं चीज़ों को बचाने के लिए। अब अगर हम इस डायग्राम को देखें, एक माइक्रोस्पोरोफिल को देखें तो ऐसा कुछ देखने को मिलता है। इस तरीके से जो है आपके ये माइक्रोस्पोरोफिल पे क्या है, कई सारे माइक्रोस्पोरेंजिया हैं, ये माइक्रोस्पोरेंजिया हैं, सैक लाइक स्ट्रक्चर है और इन्हीं सैक लाइक स्ट्रक्चर के अंदर ही आपके माइक्रोस्पोर्स पाए जाएंगे। जैसे कि अगर इस डायग्राम में देखा जाए, यहाँ पे देखा जाए तो ये एक्सिस है, स्ट्रॉबिलर एक्सिस। इसी एक्सिस पर जो है आपको क्या देखने को मिल रहा है, इसी एक्सिस पे माइक्रोस्पोरोफिल लगे हुए हैं। एक ये माइक्रोस्पोरोफिल है, ठीक है, एक ये माइक्रोस्पोरोफिल है। तो इस तरीके से इसी पे माइक्रोस्पोरोफिल लगे हुए हैं और इन माइक्रोस्पोरोफिल्स पे क्या होंगे, इस माइक्रोस्पोरोफिल्स पे के अंदर माइक्रोस्पोरेंजिया होंगे। जैसे आपके ये देख पा रहे हैं, ये क्या है, माइक्रोस्पोरेंजिया है, जो छोटे छोटे सैक लाइक स्ट्रक्चर हैं और इन्हीं सैक लाइक स्ट्रक्चर के अंदर ये क्या है, ये जो है आपके ये माइक्रोस्पोर्स हैं। तो इस तरीके से ये देखने को मिलते हैं, इस तरीके से ये पाए जाते हैं। स्केल्स होती हैं, स्केल जो होते हैं ये भी प्रोटेक्शन के लिए पाए जाती हैं यहीं पे। There are numerous yellow microspores in sporangia और हर स्पोरेंजिया के अंदर जो है बहुत सारे माइक्रोस्पोर, देख रहे हैं ना कितने ज़्यादा नंबर में माइक्रोस्पोर्स प्रेजेंट हैं। तो ये जो है येलो कलर के लग, कलर में पाए जाते हैं और ये पूरा जो है उस पर देखने को मिलते हैं। ना अब हमें क्या देखना है, फीमेल फ्लावर। आपने मेल फ्लावर को या मेल स्ट्रॉबिलस को देखा कैसा स्ट्रक्चर होता है। अब हम देख लेते हैं फीमेल फ्लावर वो कैसा होता है। In Taxus female reproductive structure are not organised into cones. तो आप देख चुके हैं कि female flower, female reproductive structure को अगर देखा जाए तो वहाँ किसी कोन लाइक स्ट्रक्चर का डेवलपमेंट नहीं पाया जाता है। डायग्राम में देखने वाले हैं। एज इन अदर कॉनिफर्स, जैसे कि कई सारे कॉनिफर्स में देखने को मिलता है।
A female shoot develop in axil of leaves. तो अगर फीमेल शूट को देखा जाए तो ये वही लीफ के एक्सिल का रीजन जो है वहीं पे पाए जाते हैं। जैसे कि आपका मेल स्ट्रॉबिलस को भी देख रहे थे ना कि वो एक्सिलरी रीजन पे ही पाए जा रहे थे, तो उसी रीजन पे आपको यहाँ ये भी देखने को मिलेगा, मिलेगा on the previous years branch as a small bud. But ये क्या होते हैं कि जो पिछले साल के ब्रांच निकले होते हैं, एक साल पुराना जो ब्रांच है उस पर ये डेवलप होते हैं, उस पर ये बड लाइक स्ट्रक्चर में डेवलप होते हैं। नया ब्रांच जो निकला है उस पर नहीं पाए जाएँगे, एक साल पुराना जो ब्रांच होगा उस पर ये डेवलप करते हैं, उस पर ये पाए जाते हैं। It is protected by several closely overlapping scaly leaves. और ये क्या है कि इसके चारों तरफ जो है स्केली लीव्स होते हैं, स्केल लाइक लीव्स होते हैं जो इसको प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं, इसको बचाने का काम करते हैं, क्योंकि इनको प्रोटेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं, तो ऐसे में इनको प्रोटेक्ट करने के लिए प्लांट्स के अंदर ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी, ऐसे मॉडिफिकेशंस देखने को मिलेंगे जिससे वो पार्ट जो है वो प्रोटेक्टेड रहे। It consist of short primary axis. अगर यहाँ देखा जाए तो इसमें एक छोटा प्राइमरी एक्सिस होता है, जो मेन एक्सिस होता है वो छोटा प्राइमरी एक्सिस होता है, the growth of which is soon arrested. लेकिन कुछ समय बाद जो है वो प्राइमरी एक्सिस जो है उसका ग्रोथ रुक जाता है, वो फिर आगे डेवलप नहीं हो पाता है, आगे उसका ग्रोथ नहीं होता है, वहीं पे थोड़ा सा जब ग्रोथ होता है उसके बाद वो रुक जाता है। तो अगर इसको देखा जाए तो कुछ इस तरीके का जो है स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। अब वो शूट जिस पर आपको ये स्ट्रक्चर पाए जाएँगे तो ऐसा कुछ देखने को मिलेगा। ये जो स्ट्रक्चर है इसी पे पाए जाते हैं। ये ब्रैक्ट लाइक स्ट्रक्चर है, इसी के अंदर आपको ओव्यूल दिखेगा। ये फीमेल स्ट्रॉबिलाई, स्ट्रॉबिलाई है, फीमेल स्ट्रॉबिलाई कह दिया जा रहा है, बट ये मेनली स्ट्रॉबिलाई नहीं होते हैं, कोई भी एग्रीगेशन देखने को नहीं मिलता है। यहाँ ये क्या होते हैं, लीफ लाइक स्ट्रक्चर, कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। यहाँ पे जो है ये एपिकल शूट है, इस तरीके से लीफ लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलता है और वो ये सारे ये स्केल लाइक चीज़ें देखने को मिल रही हैं। ये सारे स्केल्स हैं जो इसको प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। और इसमें आपको जो है क्या देखने को मिलेगा, इसमें आपका वो एम्ब्रियो सैक या ओव्यूल देखने को मिलेगा। इसी के अंदर एम्ब्रियो सैक होता है, ओव्यूल होता है और इसके अंदर एम्ब्रियो सैक होता है। और इसी एम्ब्रियो सैक के अंदर आपको जो है क्या देखने को मिलेगा, जो भी फीमेल गैमेट या आप कह सकते हैं एग का डेवलपमेंट होता है तो वो देखने को मिलेगा। तो इसका कुछ इस तरीके से अरेंजमेंट देखने को मिलता है। Now then a short secondary axis develops in the axil of one of distal scales. तो अब जो प्राइमरी एक्सिस बना उसका ग्रोथ रुक गया, तो अब जो है क्या होगा, वहीं पे सेकेंडरी एक्सिस का डेवलपमेंट होगा। वो जो मेन प्राइमरी एक्सिस बना उसका ग्रोथ नहीं होगा, बट एक और सेकेंडरी एक्सिस का डेवलपमेंट होगा वहीं पे। The secondary axis bear few pairs of scaly leaves. और ये जो सेकेंडरी एक्सिस है इस पर कुछ जो है स्केली लीव्स का डेवलपमेंट होता है एंड टर्मिनल ओव्यूल, और इसी पर जो है ऊपर साइड क्या होगा, ओव्यूल का डेवलपमेंट होगा। ये जो सेकेंडरी एक्सिस बना, प्राइमरी एक्सिस बनेगा वो रुक जाएगा, फिर क्या है यहाँ सेकेंडरी एक्सिस का डेवलपमेंट होगा, एक और ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर का डेवलपमेंट होगा और इसके जो है टर्मिनल या सबसे ऊपरी पोर्शन पे आपको ओव्यूल देखने को मिलेगा, यहाँ पे बनेगा। The apical bud of primary axis में समटाइम रिज्यूम, और ये जो एपिकल बड है आपका प्राइमरी एक्सिस का यहाँ पे जो बन रहा है, जो सबसे पहले बना बट कुछ टाइम बाद वो रुक गया, वहाँ पर फिर जो है आपका चीज़ें स्टार्ट होंगी, वहाँ पे फिर चीज़ें बननी शुरू हो जाएंगी। जब ये सेकेंडरी एक्सिस पे यहाँ स्ट्रॉबिलर ये जो ओव्यूल का डेवलपमेंट हो जाएगा, उसके बाद फिर अब यहाँ जो प्राइमरी एक्सिस बना बना था जो रुक गया, अब वहाँ पे फिर चीज़ें होनी शुरू हो जाएंगी, वहाँ पे कुछ एक्टिविटी होनी शुरू हो जाएगी। प्रोड्यूसर्स अनदर सेकेंडरी एक्सिस, अब यहाँ जो है फिर एक सेकेंडरी एक्सिस डेवलपमेंट होगा which be a terminal ovule next year, और फिर यहाँ से जो है एक और सेकेंडरी एक्सिस बनेगा और यहाँ पे जो है फिर अगले साल वहाँ पे क्या होगा, ओव्यूल का फॉर्मेशन होगा। तो इस तरीके से ओव्यूल का फॉर्मेशन होता है, इस तरीके से चीज़ें बनती हैं। Similarly the secondary axis may bear another bud in the axil of another scale produces a terminal axis, tertiary axis. तो यहाँ से जो है सेकेंडरी एक्सिस बनेगा तो फिर यहाँ से एक और टर्म एक्सिस का डेवलप होता क्या है ना कि एक ब्रांच के बाद फिर दूसरा ब्रांच, फिर तीसरा ब्रांच, इस तरीके से बनता है और उस पर जो है ये ओव्यूल्स का डेवलपमेंट होता है। तो ये इनके डेवलपमेंटल प्रोसेस है, कैसे डेवलपमेंट हो रहा है। तो वहाँ पे फिर चीज़ें बनती हैं और फिर टर्शियरी एक्सिस का डेवलपमेंट होता है। Thus the secondary axis may have two ovules, तो ऐसे में जो सेकेंडरी एक्सिस है उस पर दो ओव्यूल्स बन जाते हैं, दो ओव्यूल्स का डेवलपमेंट देखने को मिलता है। तो इस तरीके से इनका डेवलपमेंट होता है। पहली बार जो बनेगा, पहली साल जो बनेगा उस पर चीज़ें नहीं बनेंगी, उस पर ओव्यूल्स का फॉर्मेशन नहीं होगा। जब वो एक साल पुराना होगा तब जाकर के उस पर जो है ओव्यूल का फॉर्मेशन होगा। अब उस ओव्यूल को देख लेते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ ओव्यूल या मेगा स्पोरेंजियम, तो उसको देख लेते हैं कि वो कैसा दिखाई देता है जो ओव्यूल बना इस पर। तो ovule of Taxus is also orthotropous, तो ओव्यूल को देखा जाए तो वो भी ऑर्थोट्रोपस होता है, जैसे कि जनरली सारे मैक्सिमम जिम्नोस्पर्म्स या सारे जिम्नोस्पर्म्स में ऑर्थोट्रोपस ओव्यूल देखने को मिलता है। मीन्स इसका जो माइकोपाइल है और चलाजा है ये दोनों दोनों ही एक साथ देखने को नहीं मिलते हैं, ऐसा कुछ अरेंजमेंट देखने को मिलता है। ये माइकोपाइल है, ये चलाजा रीजन है, तो इस तरीके से ये कुछ इस तरह से पाए जाते हैं और ऐसा कुछ इस अरेंजमेंट इनको दे, इनका देखने को मिलता है। तो ऐसे जो ओव्यूल होते हैं उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं ऑर्थोट्रोपस ओव्यूल। तो यहाँ ऑर्थोट्रोपस ओव्यूल पाया जाता है। Nucellus is massive, massive nucellus जो है इसी ओव्यूल का एक पार्ट होता है, यहाँ पाया जाता है। और ये क्या होता है, मैसिव होता है, काफ़ी ज़्यादा एरिया को कवर किया रहता है, बहुत ज़्यादा पाया जाता है।
Massive parenchymatous region of ovule, और यही ये जो है क्या होता है, पैरेन्काइमेटस सेल्स का बना होता है। पैरेन्काइमेटस सेल्स का बना एक काफ़ी ज़्यादा एरिया को कवर किया होता है ये nucellus. Integument is thick protective covering. अब इस ओव्यूल को अभी डायग्राम में देखेंगे तो इंट्यूगमेंट होता है। इंट्यूगमेंट जो होता है एक प्रोटेक्टिव कवरिंग होता है, ये कवरिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है और यही जो है प्रोटेक्शन का काम करता है ओव्यूल के को, को ये इसके बाहर पाया जाता है चारों तरफ। कई जगह आप देखेंगे तो यूनिटैगमिक होता है, एक ही इंट्यूगमेंट होता है, इंट्यूगमेंट की लेयर होती है। कई जगह आप देखेंगे तो बाईटैगमिक कंडीशन होती है, दो इंट्यूगमेंट की लेयर होती है। तो इस तरीके से जो है इंट्यूगमेंट की लेयर पाई जाती है, thick protective covering covering surround the nucellus. और ये जो न्यूसिलस का एरिया है इसी को ये चारों तरफ से सराउंड किया रहता है, मतलब चारों तरफ से घेरे रहता है। Micropyle micro, micropyle is a small narrow aperture at the tip of ovule, और इसी ओव्यूल के टिप टिप रीजन पर आपको माइक्रोपाइल देखा जाएगा, एक छोटा ओपनिंग होता है और ये ओपनिंग के थ्रू ही आपका जो मेल गैमेट है वो अंदर एंटर करता है। तो ये एक ओपनिंग होता है, इसी के थ्रू चीज़ें आगे के प्रोसेस के लिए, फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस के लिए ये माइक्रोपाइल अपना रोल प्ले करता है। Aril is slow growing ring. Aril क्या होता है, एक एरिल रीजन होता है, एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है, नीचे आप देखेंगे, और ये धीरे धीरे डेवलप होता है। Ring like structure will enclose the ovule, और ये ओव्यूल को इनक्लोज किया रहता है, चारों तरफ से इसको कवर किया रहता है। Aril is green when young, और जब ये एरिल नया रहता है तो ये ग्रीन कलर का दिखाई देता है, लेकिन जब ये मैच्योर हो जाता है तो ये क्या होता है, रेड या रेड और जूसी हो जाता है, लाल कलर का हो जाता है, और साथ ही साथ इसमें क्या होता है, जूस हो जाता है। जैसे कि आप लीची वगैरह को देखा देखते हैं ना कि वहाँ पे एरिल होता है वो जो हम लोग खाते हैं, उस तरीके से चीज़ें आपको यहाँ पे पाई जाती हैं। The integument is supplied by two vascular strands. Integument जो है, इंटेगुमेंट में दो वैस्कुलर स्ट्रैंड्स होते हैं, वैस्कुलर सप्लाई होती है वहाँ पे, आपका जो फूड है, वाटर है, क्योंकि ये ओव्यूल को डेवलप होना है तो ऐसे में जो इंटेगुमेंट की लेयर है उनको भी तो न्यूट्रिशन चाहिए, तो वो चीज़ें जो हैं यहाँ वैस्कुलर स्ट्रैंड्स के थ्रू सप्लाई होती हैं। वैस्कुलर स्ट्रैंड्स या वैस्कुलर सिस्टम पाया जाता है, उसी के थ्रू जो है चीज़ें सप्लाई होती हैं। That extend up to the base of ovule, और ये पूरा बेस, ओव्यूल के बेस तक जो है वो पाई जाती हैं, और इन्हीं के थ्रू जो है जो मैच्योर ओव्यूल है या ओव्यूल जो डेवलप कर रहा है उसको न्यूट्रिशन देने का काम होता है। तो इस तरीके से देखने को चीज़ें मिलती हैं। स्ट्रक्चर देखा जाए इसका तो कुछ ऐसा दिखाई देगा, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर ओव्यूल का देखने को मिलता है। ये माइक्रोपाइल है, ये वो ओपनिंग लाइक स्ट्रक्चर, यहाँ से ओपनिंग होता है, यहाँ से जो गैमेट्स हैं, मेल गैमेट्स, वो एंटर करते हैं। ये जैसे पॉलन ट्यूब है ना, ये पॉलन ट्यूब एंटर किया, इसमें क्या है, मेल गैमेट्स हैं, तो यही इसी के थ्रू यहाँ एंटर करता है। सबसे बाहर ये फ्लैशी लेयर जो बाहर पाई जा रही है, इसको कि एरिल बोल रहे हैं, ये फ्लैशी लेयर इसको चारों तरफ से कवर किया रहता है। मिडिल स्टोनी लेयर, ये इंटेगुमेंट के ही लेयर्स हैं। स्टोनी लेयर थोड़ा हार्ड लेयर होता है बीच में, इनर फ्लैशी लेयर अंदर की तरफ जो है एक फ्लैशी लेयर पाई जाती है, थोड़ा फ्लैश लाइक होती है। ये वो न्यूसिलस है जो बहुत ज़्यादा एरिया को, मैसिव एरिया को पूरा कवर किया हुआ है, बहुत ज़्यादा रीजन को कवर किया हुआ है। तो इस तरीके से ये देखने को मिलता है। साथ ही साथ अगर यहाँ देखें तो ये आर्चिगोनियम इसमें देखने को मिल रहा है, ये आर्चिगोनियम है। ये पूरा जो है ये क्या होता है, फीमेल गैमेटोफाइट। तो इस तरीके से चीज़ें को यहाँ पे ये एरियल देखने को मिल रहा है, ऐसे ये एरियल पाया जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे कुछ चीज़ें देखने को मिलती है, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर इनमें पाया जाता है। और इसी आर्चिगोनियम के अंदर एम्ब्रियो सैक का डेवलपमेंट होता है और उससे जो है आपका क्या होते हैं, जो मेल गैमेट्स हैं और साथ ही साथ एम्ब्रियो सैक का डेवलपमेंट होगा तो वहाँ एग का डेवलपमेंट होगा, ऐसा कुछ चीज़ें पाई जाती हैं। अब हमें क्या देखना है, गैमेटोफाइट को। गैमेटोफिटिक बॉडी जो यहाँ डेवलप हो रही है वो कैसी हो रही है। गैमेटोफिटिक बॉडी बहुत कम टाइम के लिए होती है और वो कैसी होती है उसको देख लेते हैं। टैक्सस इज हेट्रोस्पोरस। आप जानते हैं कि टैक्सस प्लांट क्या होता है, हेट्रोस्पोरस होता है। दो डिफरेंट टाइप के स्पोर्स का डेवलपमेंट होता है। It is produce two different type of spores, microspores and megaspores. तो दो डिफरेंट टाइप के स्पोर्स बनते हैं, माइक्रोस्पोर्स और मेगास्पोर्स, दोनों ही देखने में अलग अलग दिखाई देते हैं। तो यहाँ दो अलग टाइप के स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं। These spores are haploid. ये स्पोर्स क्या होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं। हैप्लॉइड कंडीशन में मीन्स कि एन स्टेज में एग्जिस्ट करते हैं, हैप्लॉइड होते हैं। Represent first cell of gametophytic phase. और इन्हीं ये इस जो आपके स्पोर्स हैं यही फर्स्ट सेल होते हैं गैमेटोफिटिक बॉडी के डेवलपमेंट के लिए। इन्हीं स्पोर्स के थ्रू, क्योंकि ये हैप्लॉइड होते हैं और इन्हीं स्पोर्स के थ्रू जो है इनसे गैमेटोफिटिक बॉडी का डेवलपमेंट होता है, जो आपका हैप्लॉइड स्ट्रक्चर का डेवलपमेंट होता है इसी के through. The microspore form the male gametophyte. और माइक्रोस्पोर्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, जर्मिनेट करके या वो चीज़ें डेवलप करके किसका फॉर्मेशन करते हैं, मेल गैमेटोफाइट का। और जो मेगा स्पोर्स होते हैं वो किसका करते हैं, फीमेल गैमेटोफाइट का। ये चीज़ें आप जानते हैं कि इन्हीं माइक्रो स्पोर्स के थ्रू और जो मेगा स्पोर्स हैं इन्हीं के थ्रू जो है गैमेटोफिटिक बॉडी का डेवलपमेंट होता है। Two in unequal male gametes, और इन मेल गैमेटोफाइट और फीमेल गैमेटोफाइट्स पे के अंदर गैमेट्स का डेवलपमेंट होता है। Unequal male gametes male nuclei forms, किसके अंदर मेल गैमेट्स जो है डेवलप होते हैं, मेल जो आपका गैमेटोफाइट है उस पर। Egg nucleus form inside the archegonium, और वो जो आर्चिगोनियम आपने देखा डायग्राम में उसमें एग का फॉर्मेशन होता है। और the pollination in Taxus is anemophilous. अगर टैक्सस में पॉलिनेशन देखा जाए कि मीन्स कि आपका जो आ, मेल गैमेट्स हैं उनका किस तरीके से, या पॉलन ग्रेन्स हैं उनका किस तरीके से पॉलिनेशन होता है, कैसे डिस्पर्सल होता है, कैसे वो फीमेल पार्ट है या फीमेल जो प्लांट है उस तक पहुंचता है, तो वो किसके थ्रू होता है, एयर के through. Anemophilous means, anemophilous means क्या है कि पॉलिनेशन किससे हो रहा है, एयर के थ्रू हो रहा है, हवा के थ्रू ये जो है मूव करते हैं, जाते हैं। तो इस तरीके से एनेमोफिलस कंडीशन पाई जाती है इनमें पॉलिनेशन में। अब हमें क्या देखना है, fertilization. Fertilization takes place टू मंथ्स आफ्टर पॉलिनेशन, और जब ये पॉलिनेशन हो गया, जब ये पॉलन ग्रेन्स मूव करके वहाँ चले गए, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट तक पहुँच गए, फिर भी अभी जो है फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। कब होगा? दो महीने बाद होगा। तो दो महीने के बाद जो है फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है। मीन्स जो आपका मेल गैमेट फीमेल गैमेट से फ्यूज करता है उसको होने में दो महीने लगते हैं। The male gametes unites with egg and form zygote, और वो मेल गैमेट एग के साथ फ्यूज करता है और फ्यूजन के बाद क्या बनता है, डिप्लॉयड जाइगोट का फॉर्मेशन होता है, जो क्योंकि ये मेल और फीमेल गैमेट्स क्या हैं, हैप्लॉइड हैं, और जब ये फ्यूज करते हैं तो किसका फॉर्मेशन करते हैं, डिप्लॉयड जाइगोट का फॉर्मेशन करते हैं। Since there are several archegonia in female gametophyte, तो यहाँ क्या है कि आप देखे थे डायग्राम में कि फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर कई सारे आर्चिगोनिया होते हैं, तो अगर कई सारे आर्चिगोनिया हैं तो यहाँ एग का डेवलपमेंट भी होगा कई सारे, और इस वजह से जो है बहुत सारे एग जो है फर्टिलाइज करेंगे और कई सारे एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होगा। और ऐसे में जब कई सारे एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं पॉली एम्ब्रियोनी। तो यहाँ पॉली एम्ब्रियोनिक की कंडीशन देखने को मिलती है, लेकिन, लेकिन क्या होता है, सिर्फ एक एम्ब्रियो जो है वही मैच्योर होता है, बाकी सब डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, डेड हो जाते हैं। सिर्फ एक जो एम्ब्रियो है वही मैच्योर कर पाता है। बनने को तो कई सारे बन रहे हैं एम्ब्रियो, बट मैच्योर क्या होता है, सिर्फ एक होता है, बाकी सब क्या होते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। After fertilization zygote form and division of zygote give rise to embryo. तो वही है कि फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट बनता है और जाइगोट में फर्दर डिवीजन का प्रोसेस होता है और ये डिवीज़न होता है, उसके बाद क्या होता है, एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है। Formation of seed occur and then during favourable condition seed germinate. और इसके बाद को है क्या है कि सीड का फॉर्मेशन होता है। सीड का फॉर्मेशन होने के बाद जो है ये सीड क्या करते हैं, जर्मिनेट करके न्यू प्लांट बॉडी का फॉर्मेशन करते हैं। तो इस तरीके से जो है इनकी साइकिल चलती है, इस तरीके से सारा कुछ जो है इस प्लांट के अंदर होता है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपने देख ली इसके रिप्रोडक्शन के बारे में, टैक्सस के बारे में। तो आपने टैक्सस के बारे में पूरी डिटेल स्टडी कर ली, इसकी प्लांट बॉडी के बारे में, साथ ही साथ इसके रिप्रोडक्शन के बारे में। तो ये जो है आपका टॉपिक कंप्लीट हो गया। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।